हेलो दोस्तों दोस्तों मैंने अभी अभी नेटफ्लिक्स पर भक्षक नाम की एक नई फिल्म देखकर कंप्लीट की है। मूवी की टोटल लेंथ सवा दो घंटे है एंड हाँ, review थोड़ा लेट है, उसके कुछ निजी प्रॉब्लम्स हैं, इलेक्ट्रिसिटी का थोड़ा इशू चल रहा है, कल था आज था एंड शायद कल भी रहेगा, तो उसको लेकर कुछ नहीं कर सकते, हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है। तो वही भक्षक फिल्म मैंने देखी है, ख़त्म की है and let me tell you दोस्तों, भाई मूवी काफ़ी ज़्यादा एंगेजिंग है, अच्छी है, इंटरेस्टिंग है एंड आपको बांध कर रखती है पूरी तरह से। हाँ, ये ज़रूर है कि अगर आपको एक मसाला मसाला फिल्म चाहिए तो वो मसाला यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा, जिसमें कुछ तड़कता भड़कता हो, जिसमें कुछ ऐसा हो कि आपको मतलब मज़ा आ रहा हो देखने में। एंड यहाँ पर कहानी यूँ है, पहले तो रियल इंसिडेंट्स पर बेस्ड है। इस फिल्म में मुजफ्फरपुर का नाम बदलकर मुनव्वरपुर कहा गया है, बताया गया है। बिहार में फिल्म सेट है एंड रियल इंसिडेंट पर बेस्ड है, जिसकी पहली FIR first information report lodge की गई थी इकतीस मई 2018 को 12 लोगों के खिलाफ। तो एक शेल्टर होम है जिसको एक काफ़ी बड़ा बंदा जिसकी अच्छी खासी पहुंच है, वो एक जर्नलिस्ट भी है, मतलब उसका खुद का न्यूज़पेपर वो चलाता है एंड वो उसका जो शेल्टर होम है, जो अनाथ आश्रम है, वहाँ पर जो बच्चियाँ हैं, छोटी छोटी लड़कियाँ हैं, उनके साथ दुष्कर्म होता है। एंड उसके बाद यहाँ पर एक स्ट्रगलिंग जर्नलिस्ट है जो मतलब बस स्ट्रगल कर रही है, उतना बड़ा कुछ उसका दबदबा रुतबा नहीं है, बस वो स्ट्रगल कर रही है एंड उसको रिपोर्ट मिलती है कहीं से एंड वो उस पर काम करना शुरू कर देती है एंड उसके बाद धीरे धीरे चीज़ें खुलती चली जाती हैं। एंड ऑफकोर्स अब चूँकि रियल इंसिडेंट पर बेस्ड है तो अंत में क्या होगा वो तो हमको पता ही था, क्योंकि रियल इंसिडेंट पर बेस्ड है और उसके बाद फिल्म भी बनी है। अगर वो केस कभी सॉल्व हुआ ही नहीं होता तो फिल्म नहीं बनती, तो अंत में क्या होगा वो हमको पता था, वो मुझे पता था कि ये होने वाला। बाकी फिल्म की जो राइटिंग है, स्क्रीन प्ले है, काफ़ी ज़्यादा इंगेजिंग है, काफ़ी अच्छी है, आपको बांध कर कहीं ना कहीं हुक एंड बुक कर कर रखती है। हाँ, ये मुझे ज़रूर ऐसा फील हुआ, मैंने ऐसा एक्सपीरियंस करा कि मूवी के शुरुआत में लगभग ऐसे मान के चलो राउंड फिगर पचास मिनट तक मैं कॉन्वर्जेशंस में पूरी तरह से इन्वेस्ट नहीं हो पा रहा था। कॉन्वर्जेशंस जो हो रही थी वो ऊपर से निकल रही थी, मैं बार बार पीछे कर कर रहा था, इस मूवी को दोबारा से देख रहा था, क्योंकि जो कॉन्वर्जेशन है वो ऊपर से बाउंस करके जा रही थी। बाकी तो उसके अलावा एक्टिंग बेहतरीन है, राइटिंग अच्छा है, स्क्रीन प्ले अच्छा है एंड इस फिल्म में जो गंभीरता है, जो मामले की गंभीरता है, जो हो सकती थी या जो होनी चाहिए थी, आप लोगों को फील होनी चाहिए थी, वो फील होती है, काफ़ी अच्छे से उसको दिखाया गया। एंड मैं धीरे धीरे जब तब इन्वेस्ट हो पाया ज़्यादा अच्छे से इस फिल्म में, जब वो लड़की खाना बनाने वाली जो लड़की थी सुधा, जब वो बताती है एंड फिर फिर फिल्म जाती है फ्लैशबैक में, तो वहाँ से चीज़ें काफ़ी ज़्यादा और ज़्यादा एंगेजिंग हो जाती है फर्स्ट हाफ के कंपैरिजन में। जो पहले जो एक्सपीरियंस रहा था उसके बाद एक्सपीरियंस अच्छा हो गया जब सुधा ने बताना शुरू किया। एंड मूवी का शुरुआत भाई मतलब आपको हिला के रख देगा, मिर्ची वाला वो जो जो भी कुछ हो रहा था मिर्ची को लेकर, भाई मैं सोचता हूँ तो हिल जाता हूँ कि ऐसा भी हो सकता है। हाँ, ये ज़रूर है कि इस फिल्म में कुछ मसाला ऐड करने के लिए इसको रखा गया है, मुझे नहीं पता कि ऐसा रियल में हुआ होगा या नहीं हुआ होगा, भगवान जाने, लेकिन अगर हुआ था तो भाई भयानक था, बहुत ज़्यादा। बाकी इस फिल्म में काफ़ी सारी गालियां हैं, तो वही फैमिली के साथ नहीं देख पाओगे डेफिनेटली, एंड अकेले ही देखना चाहिए। बाकी परफॉर्मेंसेस यार मतलब बेहतरीन। एंड एक चीज़ और कहना चाहता हूँ, यहाँ पर हमको हमारा बन राकस दुर्गेश कुमार देखने को मिलते हैं, जिन्होंने बन राकस को प्ले किया था पंचायत में। भाई वो बंदा यार, उन्होंने यार कमाल की एक्टिंग की है, बेहतरीन वो देखने में लगते हैं। उनका जो स्टाइल है, जो फिजिक है, जो ऑरा है, जिस तरीके से वो बोलते हैं, एक्सेंट है, अमेजिंग है। बाकी यहाँ पर Bhumi Pednekar हों, Sanjay Mishra हों, Aditya Srivastava हों, या कोई भी हो, सभी ने अपना अपना बहुत अच्छा दिया है एक्टिंग के नाम पर। तो ये है फिल्म कहीं ना कहीं इंप्रेस करके गई है। लेकिन हाँ, ये जो दो घंटे पंद्रह मिनट की जो लेंथ है वो शायद थोड़ी ज़्यादा मुझे लगी कि शायद थोड़ी ज़्यादा थी, जिसको थोड़ा कम रखा जाना चाहिए था। तो ये है भाई, आपने इस केस के बारे में कुछ भी नहीं सुना है, कुछ भी आपको पता नहीं है, तो डेफिनेटली देखा देखी देखी जानी चाहिए ये फिल्म। एंड वो जो बंदा है जिसको यहाँ पर मतलब Aditya Srivastava ने प्ले किया, उस बंदे का रियल नाम था ब्रजेश ठाकुर। उसके बाद उन लोगों को आजीवन कारावास की सज़ा सुनाई गई थी। तो वो सारी चीज़ें अब ये हाँ ये स्पॉइलर हो गया, लेकिन अब जैसा कि मैंने कहा अगर ये केस सॉल्व नहीं होता तो फिल्म नहीं बनती। तो ये सारी चीज़ें हैं। थ्री स्टार आउट ऑफ फाइव इस मूवी के लिए, चलो three and half star out of five इस मूवी के लिए। दस में से अगर आप लोग पूछें तो केवल सेवन स्टार देखी है, लिख के बताना। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को। And this is NiteshAnand signing off, thank you.